आज यहां लद्दाग से लेकर तमिल नाडू तक और गुजराच से लेकर ट्रपुरा तक पूरे देश के सर्वस्रेस्ट सिक्षक हमारे साथ जुड़े हुए हैं अभी मैं देख रहा था कि आज सम्मानित किये गए 47 सिक्षकों में से 18 अधियापिकाएं हैं यानि लगबख 40-50 यह देखकर मुझे विशेश खुसी हुई है सिक्षक के रूप में मैलाओं ने हमेशा महत्पूर भूमका निभाई है आज पूरी दुनिया COVID-19 की वैस्विक महामारी से जूज रही है जिसने जन जीवन को भारी छती पहुँचाई है और हर प्रकार की गत्विदियों में बाधा उत्वन नकी है भारत सहित दुनिया भर के अधिकांस देशों में स्कूल, कालेज और अन्य सिक्षन संस्थान बंध है या इससे प्रभावित है ऐसे समय में सिक्षा प्रदान करने में डिजिटल टेकनोलाजी की बहुत मात पूर्ण भूमका रही है हमारे सिक्षक कई माध्यमों जैसे मोबाइल, लैप्टाप, वीडियो कान्फेंसिंग, एप्स, कम्मुनिटी रेडियो, पॉड्कास्ट, टेलिविजन के जरिये बच्चों तक पहुँचने और उन्हें सीखने के अवसर प्रदान करने के लिए प्रियासरत है COVID-19 के कारण आये इस अचानक बदलाव के समय, पारंपरिक सिक्षा के माध्यमों से हटकर, डिजिटल माध्यम से पढ़ाने में सभी सिक्षक सहज नहीं उपा रहे थे लेकिन इतने कम समय में हमारे सिक्षकों ने डिजिटल माध्यम का उप्योग करके विद्यार्थियों से जुणने के लिए कड़ी मेहनत की है यह महत्पूर्ण है कि आप में से हर कोई डिजिटल तकनीकों का उप्योग करने के लिए अपने कौशल को अपग्रेड और अपडेट करें जिससे आपके सिक्षन की प्रभावशीलिता और अधिक बढ़े